हर्ट्स एक्सपेरिमेंट पहला साइंटिस था हर्ट जिसने लाब के अंदर EM वेव की जनेरेशन करके दिखाई तो बस अपरेटर्स पे आओ सीधा उसने क्या किया यह कैपस्टर की प्लेट्स हैं और यह इंडक्टर है इंडक्टर का मतलब L और यह C तो उसने LC उसलेशन की उसने कैपस्टर की प्लेट के साथ तार जोड़ी और दो चोटे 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 दो पतले से सेरी कठे कर लिए बहुत पास गैप छोड़ा हुए बीच में तो उसने क्या किया ओन किया एनरजी कभी L के पास कभी C के पास कभी L के पास कभी C के पास इसको LC oscillation बोलते हैं अब LC oscillation में electric field कभी औपकर इनीचे कभी ओपकर नीचे oscillating electric field था तो यहां पर हवा में oscillating electric field generate हो गया और oscillating electric field ने changing magnetic field generate कर दिया और वहा से क्या generate होगी? EM wave, तो electric or magnetic field generate होके energy आगे जारी थी आगे एक ring लेके बैठ गया ring के आगे दो पतले दे सेर हैं तो जैसी वो यहाँ पर EM wave आई ring को उसने घुमाया घुमाया क्यों? क्योंकि electric field vector अगर उपर है, तो electric field इसके साथ coincide कर गया और यहाँ induction से charges produced हो गया और यहाँ पर spark हो गया तो electric field ने spark generate किया तो सबको लगा कि हाँ इतनी दूर से बिना तार के spark generate हो गया, इसका मतलब electric field आगे travel कर गया यह hertz experiment था असल में hertz experiment का apparatus देखने में ऐसा था यह spherical capacitor है यह gap है, यह inductor है और यह ring है जिसमें EM wave generate हो गयाँ पर spark generate हो तो यह hertz experiment था